गर्मी के एक दिन में जंगल के एक सेर को बहुत जोर से भूग लगी इससे हुआ इदर उदर खाने के तलास करने लगा कुछ देर खोजने के बाद उसे एक खरगोस मिला लेकिन उसने उसे छोड़ दी क्योंकि वह बहुत ही छोटा था फिर कुछ देर ढूंडने के बाद उसे रास्ते में एक हिरन मिला उसने उसका फीचा किया लेकिन से बहुत देर से खाने के तलास कर रहा था इसके कारण वह ठक गया था जिसके कारण वह हिरन को पकड़ नहीं पाया अब जब उसे कुछ भी खाने को नहीं मिला तब वो वापस उस करगोस को खाने के विशे में सोचने लगा वहीं जब वो वापस उसी इस्तान पर आया उसे वहाँ पर कोई भी करगोस नहीं मिला क्योंकि वो वहाँ से जा चुका था अब सेर खापी दुक्ती हुआ और बहुत दिनों तक उसे भूकाई रहना पड़ा इस कहानी से हमें ये सीख मिलते हैं अतिरिक लोग करना कभी भी फल दैग नहीं होता है